हेलो गाइस, मेरा नाम है जतिन अग्रवाल और आप जुड़ चुके हैं The Bull of Dalal Street channel के साथ। एक और ChartOfTheWeek की नई वीडियो में आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है। हमेशा की तरह सबसे पहले डेट नोट कर लीजिए, जिस दिन आप ये वीडियो देख रहे हैं, जिस दिन ये वीडियो पब्लिश हो रही है, डेट है thirteen of March 2021। ऑब्वियसली मैं इसको एक दिन पहले बना रहा हूँ, फ्राइडे की रात को बना रहा हूँ। अब आप लोगों को एक चीज़ हमेशा ध्यान रखनी है गाइस कि यहाँ पे चार्ट को हम एनालाइज करते हैं, उसका एनालिसिस करते हैं। आपको हमेशा ही खुद से भी स्टडी करना है, गो थ्रू करना है या अपने इन्वेस्टमेंट एडवाइजर की सलाह लेनी है कोई भी ट्रेड या investing लेने से पहले। अगर आप MoneyCraft के साथ जुड़ना चाहते हैं, जो कि एक SEBI registered investment advisory firm है, तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरा मोबाइल नंबर और मेरी ईमेल आईडी मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। अब हमेशा की तरह पिछले हफ्ते के चार्ट्स डिस्कस कर लेते हैं। तो पिछले हफ्ते चार ही ट्रेडिंग सेशंस थे क्योंकि महाशिवरात्रि की छुट्टी थी। तो हमने बात करी थी ग्रीव्स कॉटन की ChartOfTheWeek के अंदर, एंड उसके अंदर हमने देखा कि वो अपनी रेजिस्टेंस की लाइन को काट के बड़े अच्छे से ऊपर होल्ड कर रहा है। अगर ये लाइन रीटेस्ट होती है, जो कि मुझे लग रहा है हो सकती है मंडे ट्यूसडे में, कोई दिक्कत की बात नहीं है। जब तक डिसाइसिव ब्रेकडाउन नहीं आ जाता तब तक आपको एग्जिट नहीं करना। अब काफ़ी लोगों को कंफ्यूजन रहा है डिसाइसिव ब्रेकडाउन के ऊपर, उस चक्कर में मैंने ब्रॉन्ज मेंबर्स को जो चार्ट दिया था उसके अंदर भी एग्जिट टाइमली करा दिया था, बट डिसाइसिव ब्रेकडाउन उसके अंदर भी नहीं था, क्योंकि हम ब्रेकआउट्स में भी कंफर्मेशन की वेट करते हैं और ब्रेकडाउन्स में भी कंफर्मेशन की वेट करते हैं। तो मेरा स्टॉप लॉस हमेशा डीप होता है क्योंकि मैं पोजीशन को अगले दिन स्क्वायर ऑफ करता हूँ। एंड बहुत बार आपने देखा होगा कि मेरे जो चार्ट्स आते हैं वो भी एक दिन लेट आते हैं उस हिसाब से। वो इसलिए होते हैं क्योंकि मैं कंफर्मेशन कैंडल की वेट करता हूँ अनटिल एंड अनलेस इस टाइप का कोई पैटर्न लेके निकले जिसमें इनडिसाइसिव कैंडल्स की लड़ी लग रही हो, एंड तब मुझे दिख रहा हो कि हाँ ये ऊपर जाके खड़ा होगा, इसको सस्टेन करेगा। तो ग्रीव्स कॉटन में कोई दिक्कत नहीं है, ग्रीव्स कॉटन अच्छा चल रहा है। अगर आपके पास है, आप इसके अंदर बने रह सकते हैं, आप इसके अंदर एक्सपेक्ट ज़रूर कर सकते हैं। 158 तो देखो शायद इस बार दे ही गया था ब्रेकआउट जब से आया है, बट आप इसके अंदर ज़रूर एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि अपने ये 176, 175 के रेट के ऊपर जा सकता है। अब इंडिया मार्ट की बारी आती है। इंडिया मार्ट में मैं अब आपको समझा दूं गाइस, डिसाइसिव ब्रेकडाउन से मेरा मतलब क्या है। हमारे पास चार कैंडल्स हैं पिछले हफ्ते की, मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे और फ्राइडे, ठीक है जी। मंडे को कैंडल जो थी ठीक बनी है, सपोर्ट लाइन पे थी। ट्यूसडे को ये नीचे आ गया। अब मार्केट्स क्योंकि बहुत वॉलेटाइल चल रही थी तो मैंने इसलिए ब्रॉन्ज मेंबर्स के लिए स्पेसिफिकली पोस्ट डाल दिया था कि स्टॉप लॉस ट्रिगर हो गया, अगर आपको एग्जिट करना है आप कर सकते हैं। मेरे हिसाब से नीचे के सपोर्ट्स के लिए हम और वेट कर सकते हैं, बट वो सपोर्ट ठीक है। एक हमें छोटा सपोर्ट यहाँ मिल रहा था 72, 7300 पे, एक मैं कहूँगा जो एक अच्छा सपोर्ट था वो इसी जोन में कहीं टकरा रहा था। बट बात ये हो जाती है कि डिसाइसिव ब्रेकडाउन से मेरा मतलब क्या है। तो ये कैंडल बहुत ख़राब कैंडल है डेफिनेटली, और इसके अंदर अगर आपका स्टॉप लॉस ट्रिगर होता है तो मेरी सलाह यही है कि आप एग्जिट कर जाओ। मेरा सिस्टम लेकिन वर्क करता है कंफर्मेशन पे, तो मैं उसको अगली कैंडल पूरा मौका देता हूँ रिकवरी करने का। इंडिया मार्ट के केस में अगली कैंडल ने फुल रिकवरी करी है, अब होता क्या है, मान लो अगले दिन ये नीचे खुल जाता ना, तो फिर बहुत ज़्यादा लोगों का बहुत ज़्यादा पैसे का नुकसान हो सकता था। तो स्टॉप लॉस आपने छोटा ले लिया एक बार में, कोई उसमें दिक्कत नहीं है। अगले दिन ग्रीन कैंडल बनी, आपकी जो सपोर्ट लाइन थी उनको सस्टेन कर गई, तो अब वापस उस ट्रेड के अंदर एंटर कर सकते हो। और अब देखो इसने डोजी मारी है, यहाँ से काट के निकल सकता था, बट इसने डोजी मारी है। तो कहीं ना कहीं ये कोई, मैं कहूँगा न्यूट्रल सा ही साइन है, कोई मैं ये भी नहीं कह सकता बहुत अच्छा साइन है, क्योंकि बहुत अच्छा साइन होता तो भैया आप निकल जाओ आज फ्राइडे को, आप क्यों यहाँ पे बैठे हो। और बहुत ख़राब साइन इसलिए नहीं कह सकता क्योंकि वेडनेसडे को पूरा रिकवर किया है इसने अपने आप को। तो आप इसी ट्रायंगल पैटर्न को फॉलो करें। इनफैक्ट जो लोग ब्रॉन्ज मेंबर्स नहीं है उनके लिए तो लॉटरी लग गई है बिल्कुल, क्योंकि ये चार्ट अभी भी बन ही रहा है एक तरीके से, इसकी ट्रायंगल फॉर्मेशन चल रही है। आप देख सकते हो क्लियर कट ट्रायंगल फॉर्मेशन है। यस, मेरा सपोर्ट का जोन है यहाँ पे, मेरे पास लाइन नहीं है एक, बट मेरे को जोन ज़्यादा कंफर्ट दे रहा था बजाय एक लाइन ड्रॉ करने से, एंड इसलिए मैंने जोन ही ड्रॉ किया हुआ है। और आप देख सकते हो कितने अच्छे से वर्क कर रहा है। तो चार्ट्स आपसे जो कह रहे हैं वो समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसके अंदर मेरे को अभी भी कोई दिक्कत नहीं लग रही। इनफैक्ट आप सबको पता है कि इंडिया मार्ट मेरी investing पोजीशन है, काफ़ी बड़ी पोजीशन है, एंड यस मेरी एवरेज काफ़ी नीचे की है, बट वो इसीलिए क्योंकि स्टार्टिंग पोजीशन बहुत सस्ते में उठाई थी, बाद की पोजीशंस तो मैंने भी सात हज़ार के ऊपर की भी बाइंग करी हुई है इसके अंदर, बट मेरे को इसमें कोई भी दिक्कत नहीं लग रही। इनफैक्ट क्लाइंट्स वगैरह को हम अभी भी इसमें बाय रिकमेंड ही करके चल रहे हैं, एंड मेरे टारगेट्स इंडिया मार्ट को लेके थोड़े ज़्यादा ही ऊपर के हैं। हम देखेंगे किस हिसाब से सिचुएशन इवॉल्व होती है, अगर बिजनेस उस हिसाब से डिलीवर नहीं करता तो फिर एग्जिट कर देंगे। यहाँ पे हम सिर्फ चार्ट एनालाइज कर रहे हैं, तो उसके बेसिस पे मुझे कोई भी दिक्कत नहीं लग रही। खाली चार्ट को देखते हुए तो यही लग रहा है कि अभी भी अपनी ट्रायंगल फॉर्मेशन बनाएगा और हाई चांसेस है ऊपर की साइड पे ब्रेकआउट आए। I am still sitting on the bull side of things, but हाँ लोगों की मर्जी है भैया क्या करना चाह रहे हो क्या नहीं करना चाह रहे। अब आता है गाइज हमारा इस हफ्ते का ChartOfTheWeek, जो कि है doctor Lal PathLabs. Support line अपने एक ट्रेंड लाइन पे खड़ा हुआ है। मैं एक बार को ना इसको हटा देता हूँ फिबोनाची को, क्लैरिटी हो जाएगी। बहुत ही प्यारी एक ट्रेंड लाइन इसने पकड़ रखी है अपनी और उसके ऊपर ही आके खड़ा हुआ है इस समय। अगर आप लोगों को ट्रेंड लाइन थोड़ी कम क्लियर दिख रही है तो मैं इसको एरिया लाइन चार्ट कर देता हूँ तो आपको और क्लियर दिख जाएगी, राइट। बट, uh, मेरे को कैंडल स्टिक्स में से कोई कभी दिक्कत लगती नहीं, मेरे को अब आदत हो गई है इनको देखने की, तो मेरे को ये लाइन बिल्कुल यहाँ पे क्लियर दिख रही है। मुझे भी दिख रहा है कैसे यहाँ फॉल्स ब्रेकआउट आया था, फिर उसके बाद इसने यू नो रेजिस्टेंस दिखाई और कैसे अब सपोर्ट दिखा रहा है। और जब भी आप देखो नीचे की साइड आता है तो विक्स लंबी हो जाती है कैंडल्स की, तो ये टिपिकल बिहेवियर है इनडिसाइसिव कैंडल्स का। एंड मेरे सिस्टम के हिसाब से बहुत मुझे ईजी लग रहा है पकड़ना यहाँ पे कि एक अच्छी ट्रेंड लाइन पकड़ रखी है इसने। क्यों? क्योंकि अपवर्ड स्लोपिंग ट्रेंड लाइन है, यानी कि जब भी इस पे करेक्शन लेना आएगा तो ऊपर के भाव पे करेक्शन लेगा। ये रेट ऑब्वियसली इस रेट से कम है, राइट, ये रेट बढ़ता ही जा रहा है ऊपर, तो जब भी करेक्शन लेने आ रहा है तो ये अच्छे रेट पे आ रहा है। तो मेरी अपवर्ड स्लोपिंग ट्रेंड लाइन्स तो बड़ी फेवरेट होती हैं, अगर उनके अंदर ब्रेकआउट या कुछ आता है तो मेरे को बहुत अच्छा लगता है। अगर अपवर्ड स्लोपिंग ट्रेंड लाइन पे सपोर्ट नहीं रेजिस्टेंस हो रहा होता तो भी अच्छा पॉइंट होता, क्योंकि रेजिस्टेंस भी हर बार ऊपर के जोन पे मिलता उसको। तो अपवर्ड स्लोपिंग ट्रेंड लाइन में कोई दिक्कत नहीं है। I think doctor Lal PathLabs के लेवल अच्छे रहेंगे ऐड करने के लिए। मे बी एक कैंडल पीछे और होता तो शायद थोड़े बेटर रहते, बट हम फिर भी एक बार फिबोनाची रिट्रेसमेंट इसमें ड्रॉ करके देख लेते हैं। थोड़ा फिबोनाची इसको भी एडजस्ट करके देख लेते हैं कि किधर आके टकरा रहा है।
फिबोनाची के बेस पे भी आप देख सकते हो गाइज रिट्रेसमेंट लेवल्स के हिसाब से ऑलमोस्ट यहीं पे आ रखा है इस समय 23.6% की जो हमारी रिट्रेसमेंट होती है। तो फिबोनाची के बेस पे भी मुझे ऐसी कोई दिक्कत नहीं लग रही। आप देख सकते हो फिबोनाची कैसे अच्छे से वर्क कर रहा है। फिबोनाची बहुत मैजिकल चीज़ है, तो वो आपको चार्ट पे पहले जो मूवमेंट आई है उसमें पैटर्न्स दिखा देगा। और हम देख सकते हैं यहाँ पे सपोर्ट लिया है। जैसे अगर आपको क्लियर नहीं दिख रहा तो मैं लाइन ड्रॉ कर देता हूँ, यहाँ पे सपोर्ट आया है, यहाँ पे सपोर्ट आया है, राइट। फिर हम देख सकते हैं कि यहाँ पे चलो कुछ ऐसा सिग्निफिकेंस इसका खास नहीं था, ये कैंडल वैसे यहाँ पे टच हो रही है बट फिर भी, और यहाँ पे हम देख सकते हैं कि अब हमें इसी जोन के अंदर कहीं ना कहीं ये स्टॉक दिख रहा है। तो अगर मैं फिबोनाची को डिलीट भी कर दूंगा, जैसे यहाँ पे हमें रेजिस्टेंस दिख रही है, अगर मैं फिबोनाची को डिलीट भी कर दूंगा तो भी ये ट्रेंड लाइंस उतनी ही वैलिड रहेंगी। तो दिस जस्ट शोज कि आपकी ट्रेंड लाइंस और फिबोनाची करस्पॉन्ड कर रहा है, which is a very very positive and a big sign. And कहीं ना कहीं मुझे लग रहा है कि इस जोन के अंदर आप इसके अंदर एक्यूमुलेशन करने की सोच सकते हैं। डॉक्टर लाल पैथ लैब्स बहुत ही बढ़िया कंपनी है, नो डाउट। एंड, uh, मैं दिल्ली एनसीआर में रहता हूँ तो यहाँ पे ऑब्वियसली इनका बहुत काम है, तो बड़ा क्लियर दिखता है। बट फिबोनाची के बिना भी आपको सिंपल ट्रेंड लाइन दिख रही है। मेरा आपको पता है कि प्राइस एक्शन के बेसिस पे ही सारा काम होता है। अगर आप मेरी वीकेंड की प्राइस एक्शन की वर्कशॉप अटेंड करना चाहते हैं जिसके अंदर हम ये चार्ट पैटर्न्स वगैरह को बड़ा ढंग से डिकोड करते हैं और समझते हैं कि किस हिसाब से इनके अंदर ट्रेड वगैरह ली जा सकती है, तो आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। उसका सिलेबस वगैरह मैं आपसे डिस्कस कर लूँगा। अगर आपको लगता है कि हाँ ठीक है मेरे को हेल्प होएगी, तो one on one online classes होनी है। ऐसा भी नहीं है कि मैं ग्रुप में ले रहा हूँ, literally one on one classes होनी है एंड आपको पूरा अटेंशन दिया जाएगा। और जो स्विंग ट्रेडिंग वगैरह लोगों को रहता है ना कि हमें सीखनी है, वो सब तो ऑब्वियसली उसके अंदर सिखाई जाती है। बाकी डेफिनेटली अगर आपको चार्ट्स रीड करने आ जाते हैं, प्राइस बिहेवियर रीड करना आ जाता है, तो फिर आप बहुत चीज़ों में और भी यू नो अपने बेटर डिसीजन मेकिंग कर सकते हैं। जैसे कि आप लोगों को YouTube पे कई सारे लोग दिखे होंगे जो हमेशा कह रहे थे कि नहीं भैया अब टॉप लग गया, सात साढ़े सात हज़ार की करेक्शन हो गया, अब छः हज़ार आएगा ये, तो वो प्राइस बिहेवियर की वजह से ही मैं कह पाया एक टाइम के बाद कि नहीं ये हो गया, बॉटम फॉर्मेशन हो गई यहाँ पे, अब और कुछ भी नहीं होगा। तो यस, जब साढ़े सात हज़ार पे यू नो कैंडल लगी थी तो क्या मुझे पता था कि साढ़े सात हज़ार बॉटम होगा? नहीं। बट जब वो बढ़ना शुरू हो गया था, उसका बिहेवियर समझ आने लग गया था, तो क्या मुझे पता था कि साढ़े सात हज़ार बॉटम है? हाँ। तो अभी भी मैं आपसे ये नहीं कह रहा कि आगे जाके करेक्शन नहीं आएगी, बट वो करेक्शन होगी, क्रैश नहीं होगा। ये चीज़ मैं बार बार आप लोगों से रिपीट कर रहा हूँ। तो खैर इसके अंदर मेरे को कोई दिक्कत नहीं लगती। लालपत लैब्स के अंदर बहुत ही कंफर्टेबल चार्ट है, बहुत ही प्यारी कंपनी है, इन्वेस्टमेंट ग्रेड स्टॉक है, मेरे को कोई दिक्कत नहीं लग रही। आप इसके अंदर डेफिनेटली अपनी पोजीशंस वगैरह बिल्ड करने की सोच सकते हैं। टारगेट इमीडिएट अगर आपको चाहिए तो वो देखो डेफिनेटली ये जो खराब पैटर्न बना हुआ है ना, ये यहाँ कहीं तक शायद जा सकता है, बट इस बार मैं आपको टारगेट सही में ढंग से नहीं दे सकता। मैं फिबोनाची एक्सटेंशंस ड्रॉ तो ज़रूर कर सकता हूँ यहाँ पे, बट मैं उनको यूज़ नहीं करता, तो इसलिए मैं आप लोगों को नहीं बता सकता कि आप उनको ड्रॉ करके टारगेट्स निकालो। मेरे को टारगेट्स थोड़े कम पसंद आते हैं फिबोनाची एक्सटेंशन के, एंड मे बी मेरे साथ उतना अच्छा वर्क नहीं किया, मे बी आपके सिस्टम में फिट होता हो, बट ये एक बहुत अच्छा एक्यूमुलेशन जोन है इतने प्यारे शेयर का, और हो सकता है आपको पाँच दस परसेंट का मूव तो किस, किसी भी दिन देखने को मिल जाए, मतलब कंपनी इतनी शानदार है क्योंकि तो वो आपके ऊपर है, आप किस हिसाब से लेना चाहते हैं। स्टॉप लॉसेज अपने ट्रेल करो, ये ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर लो, ये ट्रेंड लाइन पीछे तक वर्क कर रही है, मतलब सबसे बड़ी बात है। अगर ये पीछे तक वर्क नहीं कर रही होती ना, ये ट्रेंड लाइन यहाँ से भी वर्क कर रही होती खाली, मेरे पास more than enough touch points थे इसको ड्रॉ करने के लिए। तो अगर आप लोग इस ट्रेंड लाइन को फॉलो करके चलोगे कोई दिक्कत नहीं लगती मुझे। इनफैक्ट आई थिंक बहुत अच्छे से चार्ट चल रहा है, बहुत अच्छे से फॉलो हो रहा है इसके अंदर सब कुछ, और आप इसको ऐड करने की सोच सकते हो। दो चीज़ें गाइस जाने से पहले मैं ज़रूर कहना चाहूँगा, अगर आप लोग ये चार्ट्स और ये पोस्ट वगैरह और देखना चाहते हो तो TradingView पे मेरे को ज़रूर फॉलो करें। TradingView की मेरी जो आईडी है उसका लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है, क्योंकि मैं यहाँ पे भी पब्लिश करता हूँ, यहाँ पब्लिश का बटन देख सकते हैं, एंड मैं अपनी कम्युनिटी के साथ यहाँ पे भी आइडियाज़ वगैरह शेयर करता रहता हूँ बीच बीच में। तो आप मुझे यहाँ पे ज़रूर ज़रूर फॉलो करें अगर आपको टेक्निकल्स और चार्ट्स में इंटरेस्ट है। प्लस रनर्स अप चार्ट हमेशा की तरह ब्रॉन्ज मेंबर्स के लिए पोस्ट हो चुका है, तो अगर आप कम्युनिटी टैब के अंदर जाएंगे तो हम वहाँ देखेंगे कि ब्रॉन्ज मेंबर के लिए जो रनर्स अप चार्ट है वो पोस्ट हो चुका है। और कई सारे जो मैंने आप लोगों से पहले भी प्रॉमिस किया था कि मिड वीक चार्ट्स वगैरह तो मैं डाल देता हूँ ब्रॉन्ज मेंबर्स के लिए, बट कुछ होते हैं वॉच लिस्ट के चार्ट जिनमें ना ब्रेकआउट वगैरह में टाइम होता है बहुत ज़्यादा, मे बी वो बाद में मिस हो जाए मुझसे क्या हो, तो वॉच लिस्ट के चार्ट्स हमेशा की तरह सिल्वर मेंबर्स के लिए कम्युनिटी टैब के अंदर आ चुके हैं। जब भी वो आते हैं खैर मैं पोस्ट करता रहता हूं, बट मेरा जो आप लोगों से कमिटमेंट है स्पेशली ब्रॉन्ज मेंबरशिप में कि एवरी वीकेंड आप लोगों को रनर्स अप चार्ट मिलेगा, दैट इज ऑलरेडी पोस्टेड। तो अगर आपने ब्रॉन्ज मेंबरशिप नहीं ली है आप जाके अब ले सकते हैं एंड आप उस रनर्स अप चार्ट का फायदा उठा सकते हैं। So thank you so much for watching this one, I will see you in the next one, bye.